नन्मीट कपूर ने पूरी की पिता रिशी कपूर के अंतिम संस्कार की प्रिक लिया वेटे रडबीन ने अपने पिता के अंतिम संस्कार को पूरा किया इस दोरा उनकी परिवार के सदस और कुछ करीबी लोग बहां मेजूद रहे रिशी कपूर के अंधिस्कार में सिर्फ 24 लोगों के सामिल होने की इसाज़त थी वहीं समसान के बाहर रिशी कपूर के फैंस भी जमा होने लगे थे जिने पुलिस ने दूर किया समसान घाट के तीनों रास्तों पर पुलिस ने वेरिकेटिंग कर रखा था ताकि सोशल डिस्टेंसिन का पारण हो सके पापा को आकरी वार जीवर के देख ना सकी वेटी रिधमा आलिया ने कराया आकरी धर्शन रिधमा कपूर शाहनी अपने पापा रिशी कपूर को आकरी वार जीवर के देख भी नहीं सकी रिधमा ने पापा को वीडियो कॉल पर अंतिम विदाय दी सोशल मीडिया पर रिशी कपूर के अंतिम सथकार की कुछ तस्वीर वारिल हो रही है उन तस्वीरों में से एक तस्वीर आलिया की थी जिसमें उनके हाथ में फोन दिखाई दे रहा था आलिया इस दोरान फिर चैट पर रिद्मा को उनके पापा की आखरी दर्शन करा रही थी दराशन लॉक्डॉन के चलते रिशी कपूर की वेटी रिद्मा दिल्ली से मुंबई में नहीं पहुच पाई थी इसलिए फोन के जरीए ही उन्होंने अपने पापा को अंतिम बिराई दी रिशी कपूर के निदन पर सल्मान खान ने लिखा कहा सुना माफ सल्मान खान ने रिशी कपूर के निदन पर गहरा दुख जतातो हे माफी मागी है सल्मान ने टूट किया सुरिधान जली चिंटू सर कहा सुना माफ परिवार और दोस्तों को संबल सांती और रोशनी मिले सल्मान और रिशी कपूर के बीच नरम गरम रिलेशन्शिप रही है सल्मान के साथ उनके रिशिदार में तनाओ कुछ साल पहले सुनम कपूर की शादी में के वक्त आया था डायम साफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मताबिक सुनम के वेंडिंग रिसेप्शन में सल्मान ने रिशी का अविनंदन नहीं किया था रिशी का सल्मान की भावी सीमा से जगड़ा भी हो गया था बाद में सल्मान ने एक इंट्रिव्य में कहा था कि अगर कोई लगातार उनके परिवार या उनका अपमान करता रहेगा तो वो भी उसका सम्मान नहीं करेंगे अमिताब बोले रिशी से मिलने कभी अस्पताल नहीं गया उदास चैरा नहीं देख सकता था अमिताब बच्चे ने अपने विलोग के जरी रिशी कपूर को भाबुक सुर्धान जली दी है उन्होंने अपने दोस्त को याद करके यादकाल लम्य साजा किया है अपने विलोग में अमिताब ने लिखा मुझे एक वार राज कपूर ने अपने घर बुलाया था तब मैंने पहली बार एक नोजवाब उत्षा और शैतानी से भरे चिंटू को देखा था मैंने जायातर उन्हें आरके स्टूडियो में देखा था जहां वो अपनी फिल्म बॉबी की तजारी कर रहे थे वो एक ऐसे कलाकार थे जो सब को जानना चाते थे शीकना चाते थे उनकी चाल हमें साथ मिश्वास से भरी होती थी कई बार उनकी चाल मुझे महान पृत्विराज जी की याद दिला थी रेशी कपूर और रिफान खान की निधन से गमगीन धरमिंदर बोले सदमे पर सदमा एक्टर धरमिंदर ने दोनों का लाकारों की निधन पर अफसोर जाहिर किया है धरमिंदर ने टूइट करके लिखा सदमे के बाद सदमा रेशी भी चला गया उन्होंने कैंसर के खिलाब बहदुरी से लड़ाई लड़ी वो मेरे लिए बेटे की तरह थे बहुत धुखी हूँ और टूटा हुआ हूँ उनके परिवार के लिए दुगाएं रेशी कपूर ने धरमिंदर के साथ कई फिल्मों में काम किया था इनमें सित्तमगर, कातलों के कातिल, सेड़ दिल, टेल मी ओ खुदा, हतियार जैसी फिल्में शामिल है रेशी के लिए अनिल कपूर ने लिखा इमोशनल नोट, मेरी मा के लिए आप बेटी की तरह थे अनिल कपूर ने रेशी कपूर के बच्वन की फोटो इशर की है ये फोटो कुछ बख पहले रेशी कपूर ने ही सोसल मीडिया में साजा की थी इस तस्वीर में नन्य रिशी अनिल कपूर और गोनी कपूर भी थे है उनके हाथों में कोला है इस तस्वीर के साथ अनिल ने लिखा मेरे प्यारे जेम्स, पता नहीं कहां से सुरू करूँ बड़े होने से लेकर परदे पर अपने सपनों को जीना हम हमेशा इसमें साथ रहें आप हमेशा मेरे बड़े भाई की तरह रहें जब मुझे जरूरत थी तो आपने कांधा दिया एक राह दिखाने वाला जब मुझे उस शाहरशन की जरूरत थी और एक दोस्त आपने मुझे और मेरे परिवार को जो प्यार दिया उसके लिए शुक्रिया अनिन ने आगे लिखा आप मेरी मा के लिए एक वेटे की तरह थे और आप जानते हैं कि कृष्टिना अंटी को मैंने हमेशा माही समझा 24 गंटों के अंदर चले गए दोनों दिग्रिजों ने एक साथ किया था काम फिल्म थी डीडे निखिल अडवानी निर्जसत डीडे जिसमें रिशी कपूर और इर्फान खान दोने ही कलकार एक साथ नजर आये थे जिसमें रिशी कपूर ने अंडर वर्ल डॉन दाद विःम से प्रेरे ट्रोल किया था वही रिफान खान राईजेंट बने थे चिंटु सा के फैंते करन जोहर एमोशनल नोट शेर कर बताया कैसे थी दीवान गी करन जोहर बच्पन से रिशी कपूर के एक्टिंग के दीवाने थे उन्होंने रिशी कपूर को याद करते हो सोसल मीडिया पर एक पोस्ट शेर किया है उन्होंने इस्टेग्राम पर रिशी कपूर की एक तस्वीर के साथ एक पोस्ट लिखा है मैं तब साथ साल का था और मुझे पता चला कि मेरे पैरेंट्स दुनिया मेरी जेम में के प्रिवो के लिए बुलाए गए हैं इसमें मेरे पसंदिदा एक्टर रिशी कपूर थे इस्कूल वाला दिन था और मेरी मा ने मुझे अपने साथ ले जाने से मना कर दिया मैंने जबरदस्त नाटा करना सुरू किया क्योंकि मुझे ये बरदास्ट नहीं हो रहा था कि मुझे चिंटो सर की फिल्म देखने जाने की इजाज़त नहीं है आखेकार भी मान गए और मैं चला गया आखों में सितारों सी चमक लिए ठीक बैसी ही जैसे कि परदे पर उन्हें देखकर हमेशा होते थी वो मेरे हिरो थे बहुती हैंसम बेहचार में गजब के रोमांटिक रिशी कपूर मेरा बच्पन हमेशा उन्हें देखकर गाते हुई भी था उनके एक तरह प्रिटेंड शोटर पहन कर अपने वेडरूम में डांस किया करता था इस्कूल के दोस्तों के सामने अपने डिनर पलेट को लेकर उनके गाने डफली वाले की निकल क्या करता था रिशी कपूर को याद कर भावक हुए कुमार सानू उनके लिए गाय गाने को लिखकर सुनाई एमोशनल कहानी एक टीवी चैनल से बाचीत में कुमार सानू ने कहा 1992 में दीवाना फिल्म का गाना सोचिंगे तुम्हें प्यार गाना मैंने रिशी कपूर के लिए गाया था उनके साथ गुजरे पल में कैसे भूल सकता हूँ वो सिर्फ कैमरे के सामने ही नहीं वलकि सुरो और गानों के बोल तक में शामिर रहते थे हर जगा उनके उपस्तरती रहती ऐसा नहीं कि एक एक्टर आया अपना काम खतम किया और फिर चला गया रिशी कपूर ऐसे थे जो सब जगा थे रिशी कपूर कुछ दिन पहले तवियत बिखननी के कारण अस्पिताल में भरतू हुए थी देखिये अस्पिताल में एक आखरी पल रिशी कपूर जी के साथ भल रुष दिन प्यास्ट भाई तो झाने, पल एक एक भी बीड़ोर को भी हुई खरा हुआ यदी उन्सपिताल में टना क्रण भाई झाल जो विए एक एक रहाए हुआव रिशी घवाटभ पल गवाने, बागदा़े व एक रहाने, दो झाले के जाए है झाल झाल